और मैंने इसे एक बैग में रख दिया दैन सी सेज तब वह कहती है and there is a law in this town और कहती है कि इस सहर में एक कानून है एक नियम है क्या नियम है? तो about keeping dogs on a leash यानि कि कुट्टे को पट्टे में बांध करके रखने का leash मतलब होता है पट्टा ठीक है तो कुट्टे को पट्टे में बांध करके रखने का यहाँ पर इस सहर में एक नियम है so why is yours always all over the place तो फिर ऐसा क्यों होता है कि तुम्हारा जो कुट्टा है ठीक है वो सभी से घुमता रहता है इधर वे जाता रहता है that dog digs off my garden and message of my yard और तुम्हार जो कुट्टा है वो मेरे garden को क्या करता है खोद देता है और मेरे yard को गंदा कर देता है and last weekend और पिछले मत्दद की सब्टा के अंत में Mr. William saw it Mr. William इसको देखे हुए थे it tear open one of my plastic bags मेरे plastic bag जो रखे हुए है उसमें से echo फार रहा था तो ऐसा Mr. William उसको देखे हुए थे well मैंने का अच्छा I say but I can't think of anything to go with it लेकिन बोलते हैं कि कोई भी चीज जो है ठीक है मुझे लगता है कि ऐसा मतलब कि उसने नहीं किया हुआ है then I see मैं देखता हूँ she is piling newspapers वह मतले कि newspaper को इकठा कर रही थी next to her garbage bag अपने अगले garbage bag में जिसमें कि घुरा कच्रा इकठा होता है उसमें वह newspaper को भी रख रही थी listen Mitch Greeny आईसे मैं उनसे कहा सुनो Mitch Greeny save those papers आप उन paper को बचा के रखो for the school pick up school pick up के लिए school के जो बच्चे होते हैं वह आकर के school लेकर चले जाएंगे उससे फिर क्योंगा recycle हो जाएगा तो आप school pick up के लिए उन सारे papers को रखो and they can be made into new paper और उनको फिर से नया paper में बदला जा सकता है तो paper को recycle हो जाता है तो वैसे वो बता रहे थे कि school pick up वाले जो लोग आएंगे आप उन्हें ये दे सकते हैं वे इन सारे paper को नय paper में बदल देंगे save aluminum cans too और जो aluminum के cans हैं उसको भी मतलब कि आप इकठा करके रखो aluminum के can जो मतलब डब्बे होते है aluminum के उसको फेकरा नहीं है उसको अप इकठा करेंगे तो फिर से नया aluminum can बन जाएगा ये उस समझाता है Like the last school pick up she asked वो कहती है कि जैसे कि पिछले school pick up के जैसा where you said you had come and pick up them जैसे कि तुम ने कहा था कि तुम आओगे ठीक है and pick up them तुम उसे उठाओगे but you never showed off लेकिन तुम कभी आये ही नहीं कभी दीखे ही नहीं it is easier to throw them away ये इसको मतले कि फेकना असान है a few at a time that have a big mess like that इसको फेकना असान है एक बड़े mess गंदा रखने से अच्छा है कि इसको फेक ही दिया जाए ये बताती है मिजगिनी I get tired of trying to get मिजगिनी to do something about ecology और रैटर बोलता है कि मैं ecology के बारे में मिजगिनी को समझाने में मतलब क्या ठक गया हूँ नहीं समझ पाई उसको समझाते समझाते I go to Mr. Johnson's house और वो बोलता है कि मैं Mr. Johnson घर पे जाता हूँ She makes a run for his car वो क्या कर रहे थे अपने कार को चला रहे थे But I can run faster than he can लेकिन मैं उनसे भी तेज मतलब की चल सकता था जितने की वो जितना तेजो चला रहे थे कहना मतलब यह है कि जो Johnson है वो कार को इतने slow चला रहे थे जितना की नहीं चलाना चाहिए कार को राइटर जो है वो बोलते है कि मैं उनकी कार से त्य चल सकता था यह है Just trying to get to the post office before it closes He says halfing and puffing वो बोलते है कि मुझे post office close होने के पहले मुझे वहाँ पे पहुचने की कोशिश करनी है वो बोलते है You got time I say मैंने का कि ठीक है तुम मतलब कि अपने समय पहुच जाओगे You even got time to walk वो बोलते है कि आपके पास तो time है यह पहुच जाओगे और आपके पास इतना भी time मतलब था कि आप मतलब क्या कर सकते हैं कि आप टहल कर भी वहाँ पे जा सकते हैं It is only two blocks यह केवल दो block की दूरी पे है तो जदा दूरी है नहीं तो आप असानी से जा सकते है You should not take your car when you don't need to तो आपको अपनी car लेने की जरुद नहीं होती है जब आपको इसकी जरुद नहीं है Suppose अगर आपको थोड़ा ही दूर जाना है तो हमें car लेने की जरुद है तो वहीं समझाते हैं कि आपको दो block की दूरी पे पोस्ट अपिस जाना है और आप car से जा रहे हैं तो यह ठीक नहीं है The work would be good exercise and save on gas रेक्टर बताते हैं कि अगर आप पैदल जाते हैं तो इससे क्या होगा कि अच्छा exercise भी होगा और gas की बचत भी होगी and not pollute और मतलब कि परदूसन भी नहीं होगा that's ecology यही तो ecology है They sure are I say We had a lot about trees and ecology in school They make the air better and stuff like that They sure are मैं बोलता हूँ कि वो बिलकुल निशीत यह सब है ऐसा करना चाहिए हम लोगों को कि हमें जो थुरा फार दूर जाना है तो बाइक से या फिर कार से नहीं जाना चाहिए We had a lot about trees हमारे पास यहां पे बहुत सारे मतलब कि पेर हुआ करते थे बहुत सारे पेर थे and ecology in school और स्कूल में भी बहुत सारे पेर हुआ करते थे they make the air better and stuff like that और जो पेर है वो क्या करते थे कि हावा को अच्छा करते थे साफ करते थे see that tree is over there तो वो बताते हैं Johnson कि आप तुम उन पेरों को देखो वहां पे इसरा करके दिखाते हैं हुए वो कहते हैं कि तुम उन पेरों को देखो pointing to where there is not any tree यानि कि जो Johnson है वह उस जगह पे point out कर रहे थे जहां पे कोई पेर ही नहीं था वो बताया थे कि देखो उन पेरों को देखो और वहां पे कोई पेर था ही नहीं तो अब बोलते हैं I don't see any tree I tell him writer बोलते हैं मैंने उन से कहा कि मैं वहां पे कोई पेर नहीं देख पा रहा हूं यानि वहां पेर था ही नहीं तो कहां देख पाया है कोई तो बोलते हैं जो जॉन्सन वो बोलते हैं He says Of course not हाँ बेसक वहाँ पर कोई पेर नहीं है And no grass either और नहीं कोई घास है वहाँ पर Because you made a path They are taking a shortcut from Mrs. Greenwich क्योंकि तुमने वहाँ पर एक shortcut path बनाया हुआ है Mrs. Greenwich के घर से क्योंकि जैसे कि Johnson बताए कि कार को नहीं चिलाजाजाना चाहिए तो तो वो जो लेटर बंया है में कार zu seperti जॉन्सन बöलते हैं ठीक है नहीं चिलाजा है अच्छा बात है वो बताते हैं कि बहुत सारे पेर मेरे यहां पे जो क्या करते हैं गर्म मोति है हमारे यहं तो यह सुछ बताते हैं पर गर्स करने इसके शाया नो करते हैं मैंने दना थेखता ही नहिए कि नगी कुछ गहास घ्र्ट के कुछन तुम ने क्या किया है कि वहाँ पर एक shortcut राफ़ता बनाया हुआ है मिजगीनी से घर पर आने के लिए और जब shortcut राफ़ता हमनों कहीं बनाते हैं तो देखिए आप लोग क्या होता है कि वहाँ पर जितने भी घास है पेर पौधे हैं सारे के सारे खतम हो जाते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है there was a little tree just starting to get bigger वो बोलते हैं कि वहाँ पर एक छोटा सा पौधा हुआ करता था जो कि अभी शुरू किया था बड़ा होना there until you killed it और जिसको तुमने मतलब क्या किया उसको मार दिया बाइ ट्राइंग टू जंप ओबर एट एबरी डे परते एक दिन तुम उस पर मतलब जंप कर कर गए कहने मतलब यह है कि वह उसे रास्ते से बार बार आया जाया करते थे इससे क्या होए कि वह कुचल गए पैरों से तो ही बता रहे हैं यहाँ पर remember याद करो oh I say मैंने का oh and talking about not driving when you can work और बात कर रहे हो driving नहीं करने के लिए जब आप टहल सकते हो you drive your motorbike round and round your backyard all summer तुम अपने motorbike को गोल गोल अपने backyard में पूरे गर्मी घुमाते हो and your snowmobile all winter और अपने snowmobile को पूरे जारे में snowmobile बढ़ पे चरने वाली बाइक होती है isn't that wasting power क्या यह power की बरबादी नहीं है and making noise pollution टू और खास करके noise pollution भी है इससे तो johnson को समझाते है Mr. Johnson को तो johnson पूछते है कि तुम तो मुझे समझा ले ठीक है कि मुझे driving नहीं करनी चाहिए मुझे टहलना चाहिए मुझे पैदा चलना चाहिए लेकिन जो तूम करते हो वो क्या करते हो पूरे गर्मी में अपने backyard में जो घर के पीछे जगह होती है उसमें motorbike को गोलगोल घुमाते हो वो क्या चीज है और फिर तुम जारे में snowmobile चलाते हो ठीक है वो क्या चीज है snowm यह क्या इस से पावरबाद नहीं होता क्या इस नोच पोलिशन नहीं होता बट इंच फ़न आए से मैं कहता हूं कि लेकिन है तो मजह आता है समय सा करने से तो अब बताये कि राइटर बोलना है कि मुझे मजह आता है तो आप देखे क्या यहां पर जवाब मिलता है जॉंसन का well I enjoy taking the car to the post office he says to Johnson कहते हैं कि अच्छा तो मुझे भी तो मज़ा आता है न कि post office car से जाने में but now you have made me too late लेकिन तुमने अभी मुझे बहुत ज़्यदा लेट कर दिया है he goes in the house looking very mad और वो क्या होता है कि मतले कि बिल्कुल पागल सा दिखता हुआ वो घर में जाता है then I remember he has not paid me तब मुझे यादा करे मुझे तो जौल लेक्स होने चुकाया ही नहीं है यानि पैसा दिया ही नहीं है but I decided to wait until next Saturday कि मैं अगले Saturday तक wait कर लूँगा इंतिजार करूँगा अगले से अगले लूँगा मैं पैसा at least कम से कम I made him not polluted with his car for once लेकिन कम से कम मैंना कम से कम मैंने उन्हें कम से कम एक बार तो उन्हें पॉलूशन नहीं करने दिया तो इसका मतलब यह हुआ कि जो जौल रक्षा हुआ है वह कार को छोड़ करके वह पैदल ही जाते हैं post office ठीक है तो कम से कम वह बोल रहा है कि मैंने एक बार तो उन्हें पॉलूशन ना करने से बचाया I don't talk to the rest of my route about ecology और बोलते हैं कि मैंने अपने बाकी की जो रास्ते थे ठीक है उसमें मैंने किसी भी तरीके की ecology के बारे हैं बात नहीं की वह इस चीदे घर आ गए इस वेरी बोरिंग वर को बता रहे हैं कि यह बहुत ही उबाव काम है this ecology bit यह पैस्तिकी तंत्र but when I get home लेकिन जैसे ही मैं अपने घर पर पहुचता हूं I see my mother using the electric mixer मैं देखता हूं कि मेरी मम्मी electric mixer को यूज कर रही है प्रयोग कर रही है electric mixer जिस में की समानों को हम लोग पिषते हैं ठीक है machine था जो बहली पर चलता है तो उसकी मम्मी जो है वह यूज कर रही थी you should do that with your old egg biter I point out her मैं क्या करता हूं कि उनको यह बताता हूं कि आपको यह जो चीज यह जो आप कर रही है masala बना रही है पिर जो भी कुछ पीश रही है यह सारा जो काम है आप पुराने जो एक बीटर है उससे भी आप कर सकती है एक बीटर का मतलब होता है कि एक को फेटने वाला एक बड़तर होता है जिसमें कि हम लोग मसाले कुट शकते हैं पिश सकते हैं उसमें आप कर सकती है manually यानि कि अपने आप मेहत करके ना कि electric से चला करके सेब और electricity वो बोलता है जो उसका जो राइटर कि आपको electricity को बचाना चाहिए women use too many electric things राइटर बोलता है कि आप जो और आते हैं वो क्या करते हैं कि बहुत सारे electric चीजों को प्रयोग करती है she says in a very cold voice वो बहुत ही प्यारे मतले की अराम शो मतले की बोलती है अब उसकी ममी बोलती है जबाब देती है so who watches TV 27 hours a day around here तो यह बताओ कि कौन यहां पे एक दीन में 27 घंटे TV देखता है और is that some other kind of electricity तो बताओ क्या यह किसी और प्रकार की electricity होती है कि वह electricity है जो मैं उसकर रहे हूं तुम भी उसकर रहे हो तो तुम बरबाद कर रहे हैं टीपित देखर के दिन भर यहां पे मैं थुरा सा यहां पे electricity mixer उसकर ली तो आपको क्या problem हो गया see what I mean देखो मेरा मतलब है nobody willing to do anything about ecology वो writer बोलता है कि मेरा मतलब यह है कि कोई भी ecology के बारे में काम करने के लिए एक चुक नहीं है वो कुछ नहीं करना चाहता है accept me मेरों को छोड़ करके and nobody listens to me और नहीं मतलब कि मेरा कोई सुनता भी है तो श्रेंट से आपका lesson यह समाप्त हो गया तो मुझे लोगा कि मैंने आपको अच्छे तरीके से समझाया होगा इस lesson में ठीक है आपको बहुत अच्छे तरीके समझ में आ गया होगा तो अगर आपको यह lesson पसंद है तो कि आप लाइक करें कमेंट